आप सभी का home science classes में स्वागत है। आज के वीडियो में हम पारिवारिक बजट के बारे में पढ़ेंगे, family budget. चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पारिवारिक बजट का अर्थ, मनुष्य की आवश्यकताएं असीमित होती हैं और साधन सदैव सीमित होते हैं, क्योंकि मनुष्य की जो आवश्यकताएं हैं वो दिन पर दिन बढ़ते जाते हैं, कभी ख़त्म नहीं होते। और साधन जो होते हैं, हम किसी के पास इतने पैसे नहीं होते कि वो सभी को पूरा कर सके। इसलिए परिवार में यदि सीमित आय है तो परिवार के सभी सदस्यों की आवश्यकताओं को संतुष्ट करना है तो आवश्यक है कि आय का नियोजन किया जाए और उसी के अनुसार व्यय किया जाए, पहले से ही व्यय का अनुमान न लगाया जाए। ठीक है, तो जितनी आय है उसी के अनुसार हमें क्या बजट बनाना चाहिए कि जो सभी सदस्य हैं उनकी आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर कि कौन-कौन से इम्पोर्टेंट उनकी आवश्यकता है, उनके अनुसार हम बजट तैयार करेंगे। हमारा जो आय है उसी के ध्यान में रखकर, जैसे कि हमारा आय दस हज़ार है पर मंथ, तो उसी के अनुसार हम बजट तैयार करेंगे कि हम ऐसा बजट बनाएं जिसमें हमें घाटे का बजट ना हो, उसमें हमें प्रॉफिट ही हो, पैसे बच जाए और सभी की आवश्यकताओं की पूर्ति हो। ठीक है, तो ये है हमारा पारिवारिक बजट का अर्थ। इतना आप लोगों को सब समझ में आया? ठीक है, तो अब बात करेंगे हम पारिवारिक बजट के प्रकार के बारे में। ठीक है, पारिवारिक बजट के प्रकार के बारे में, तो इस कौन-कौन से इसके प्रकार हैं, तो उसमें सबसे पहले हम बात करेंगे वास्तविक बजट और सैद्धांतिक बजट के बारे में। तो जो वास्तविक बजट होता है वो क्या होता है, तो ये किसी परिवार के आय के बारे में, ठीक है, जैसे कि किसी परिवार का आय, चाहे उसका पर डे हो या पर मंथ जो आय आता है, क्योंकि सभी अलग-अलग परिवार के अलग-अलग उनकी आय होती है। ठीक है, इनकम अलग-अलग होती है ना, कोई मजदूरी कर रहा, कोई दुकानदारी कर रहा, कोई नौकरी कर रहा, तो सबकी आय अलग-अलग होगी। उसके अनुसार वो बजट बनाया जाता है कि इसकी इतनी आय है तो इस पे बजट तैयार किया जाएगा कि इतने इन्हीं खर्चों पे हम कौन-कौन सी चीज़ों पे खर्च करेंगे। तो ये हमारा वास्तविक बजट है। और सैद्धांतिक बजट वो होता है कि किसी विशेष समाज, समूह, वर्ग के लिए हम तैयार करते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे आप लें तो मिड डे मील अगर हम चला रहे हैं तो उसमें कितना पैसा है हमारे पास और कितना खर्च करना है, या फिर कोई सामाजिक कार्यक्रम चला रहे हैं या फिर किसी राज्य के लिए बजट तैयार कर रहे हैं, तो वो हमारा सैद्धांतिक बजट कहलाएगा। अब बात करें औसत बजट की। देखिए ये औसत बजट क्या होता है, जैसे कि एक फैमिली है, परिवार में बहुत सारे लोग रहते हैं, तो सबकी इनकम, एक जॉइंट फैमिली है, ठीक है, उसकी, उसमें बहुत सारे लोग रहते हैं, तो सबकी इनकम अलग-अलग होती है, तो उन्हीं सभी इनकम का एवरेज औसत निकाल कर, ठीक है, बजट हम तैयार करते हैं और सभी की आवश्यकताओं के अनुसार बजट बनाते हैं और फिर आय व्यय का लेखा जोखा करते हैं। फिर हमारा आता है आदर्श बजट, ये आइडल बजट कहलाता है। इसमें सभी चीज़ों का ध्यान में रखकर हम बजट तैयार करते हैं। फिर हमारा प्रामाणिक बजट प्रामाणिक बजट वो होता है जो आदर्श बजट के सिद्धांतों को, उसके स्टैंडर्ड्स को लेते हैं, ठीक है, प्रामाणिक बजट में तब हम बजट तैयार करते हैं। फिर हमारा आता है घाटे का बजट, जिस ये वो बजट होता है जैसे कि हमारा एक हज़ार इनकम है तो हम एक हज़ार से ज़्यादा हम खर्च कर रहे हैं, जो कि हम ज़्यादा खर्च कर रहे हैं, जैसे हम बचा नहीं रहे हैं कुछ भी या उससे कम नहीं कर रहे हैं, उससे हमारे आय से ज़्यादा खर्च करना ये कहलाता हमारा घाटे का बजट, जो अनावश्यक चीज़ों पे हम खर्च कर देते हैं। फिर आता हमारा बजट का बजट, जो हमारा जैसे हमारा आय एक हज़ार है तो हम एक हज़ार से कम खर्च कर रहे हैं, तो इससे अब क्या होता है, कुछ पैसे हमारे पास बच जाते हैं। जो सेविंग्स होते हैं, जो हम बजट जैसे बना रहे हैं जिसमें सेविंग्स होते हैं, सब कुछ खर्च करने के बाद, सबकी आवश्यकताओं को पूर्ति करने के बाद जो पैसे बचते हैं वो हम बजट का बजट कहलाता है। फिर संतुलित बजट वो होता है जिसमें ना खर्च हो रहा है ना घाटा हो रहा है। संतुलित एक हज़ार हमारा इनकम है तो एक हज़ार ही खर्च हो रहा है, तो ये संतुलित बजट कहलाता है। अब बात करें बजट बनाने के चरण, तो इसके कौन-कौन से चरण होते हैं, तो इसमें बात करें तो सबसे पहला है बजट की अवधि का निर्धारण करना, कि हम कितनी अवधि के लिए हम बजट तैयार कर रहे हैं। जैसे कि हम बजट बना रहे हैं तो एक महीने के लिए बना रहे हैं, पंद्रह दिन के बना रहे हैं या छः महीने के लिए बना रहे हैं या एक साल के लिए बना रहे हैं, ठीक है। जैसे कि हम साप्ताहिक बनाते हैं कि हाँ ये ये खर्च करना है, या महीने पे कि हम राशन उठाएंगे, या हम एक साल के लिए बना लेते हैं कि हम शादी करेंगे, किसी की शादी करनी है, तो ये बजट हम अवधि के अनुसार बनाते हैं। फिर आता हमारा परिवार के विभिन्न सदस्यों की आवश्यक वस्तुओं और सेवाओं की सूची बनाना तथा उसकी मात्रा निर्धारित करना। जितने भी परिवार के सदस्य हैं तो उनके कौन-कौन सी आवश्यक आवश्यकताएं हैं इम्पॉर्टेंट, ठीक है। किसी जैसे बुजुर्ग हैं तो उनकी दवाइयाँ, ये सारे बच्चे हैं तो स्कूल फीस, मनोरंजन, ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखकर हम बजट तैयार करते हैं और निर्धारित करते हैं कि कितनी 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 मात्रा में इसको लेनी है। फिर आ, आता हमारा थर्ड, विभिन्न मदों पर होने वाले व्यय का योग करके बजट पर व्यय होने वाली पूर्ण राशि का अनुमान लगाना, ठीक है। हमारे किन किन चीज़ों पे व्यय हो रहा है, ठीक है, व्यय हमारी आय कितनी है, ठीक है, और कितना व्यय हो रहा है, तो फिर हम देखेंगे आय में व्यय को घटाकर देखना कि कितना घट रहा है या बच रहा है, क्या हो रहा है, इसका ध्यान देना, ठीक है। फिर जो चौथा है परिवार की आश्वस्त आय और संभावित आय का अनुमान लगाना। तो जो आश्वस्त आय होती है, जो हमारा परमानेंट होती है, जो इनकम जो आती है पर महीने या पर डे जो भी आती है, और जो अनु संभावित आय है, जैसे कि बैंक से आपको मिल गया इंटरेस्ट, ठीक है, या फिर आपको बोनस मिल रहा है या कहीं कहीं से कुछ पैसे मिल रहे हैं, वो होता है हम आपका संभावित आय। तो ये तो एक संभावित है, ठीक है, इस पर आश्रित नहीं हो सकते, जो आय है उस पर आपको ध्यान लगाना। संभावित आय तो समझिए कि है तो वो बचत में आ जाएगा, ठीक है। जो पांचवा है हमारा अनुमानित आय और प्रस्तावित आय में संतुलन स्थापित करना, ठीक है, आय और व्यय में, ठीक है, संतुलन स्थापित करना, जैसे कि हमारा जो आय है और कितना व्यय हो रहा है, जो हमारे पास जो पैसे आने वाले हैं अगर उसको जोड़ के देखें तो व्यय कितना हो रहा है, कितना पैसा बच रहा है, इन दोनों में संतुलन स्थापित किया जाएगा। फिर आता हमारा नेक्स्ट सिक्स, बजट का परीक्षण करना। तो बजट का जो है उसका परीक्षण करना, देखते रहना बजट सही तरीके से चल रहा है कि नहीं, कोई कोई इसमें छेड़छाड़ तो नहीं कर रहा, कोई चीज़ें और फालतू खर्च तो नहीं हो रहे, इसका ध्यान देना। फिर बजट का नियंत्रण करना, तो बजट में देखना कि हाँ कि ये जो हमने बजट बनाया है उसी के अनुसार खर्च हो रहा है कि नहीं, या कहीं फालतू खर्च तो नहीं होगा, अगर कोई हुए हैं तो उसको नोट करना, ये सभी चीज़ों का ध्यान रखना बजट के नियंत्रण में आता है। उसके बाद हम बात करें हमारा जो आठवां लास्ट है व्यय का मूल्यांकन करना, कि जैसे कि हम जो बजट बनाए हैं उसका मूल्यांकन करना कि हमारा जितना आय आया है फिर जितना व्यय हुआ है उसमें कितना व्यय हुआ, कितना बजट हुआ, सारा मूल्यांकन करना। अगर कुछ कमियां हैं तो नेक्स्ट बजट में हम ध्यान देंगे इन बातों को, ठीक है, ये सारी चीज़ों को नोट करना। फिर नेक्स्ट आता है हमारा एंजेल का उपयोग का नियम, ठीक है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। तो चलें देखते हैं इनके क्या क्या नियम हैं। तो इनका पहला नियम है, जैसे जैसे आय बढ़ती जाती है भोजन पर प्रतिशत व्यय घटता जाता है और आय घटने पर बढ़ता है। तो जैसे जैसे आय बढ़ती है तो लोग क्या करते हैं, जो आय जो आर्थिक रूप से जो मजबूत लोग होते हैं वो क्या करते हैं, भोजन पे व्यय कम करते हैं, और जो निम्न वर्ग के लोग होते हैं वो भोजन पे व्यय ज़्यादा करते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे हम समझें, जो निम्न वर्ग के लोग होते हैं वो क्या करते हैं, भोजन पे व्यय अगर कर रहे हैं साठ परसेंट और मध्यम वर्ग के पचपन और धनी वर्ग के पचास, तो जो निम्न वर्ग के साठ परसेंट ज़्यादा कर रहे हैं। फिर नेक्स्ट हमारा आय के कम होने पर विलासपूर्ण वस्तुओं पर प्रतिशत व्यय कम होता जाता है तथा आय के बढ़ने पर प्रतिशत व्यय बढ़ता जाता है। जैसे कि विलासपूर्ण जो वस्तुएं होती हैं आय बढ़ने पर इस पर खर्च अधिक होता है, जैसे कि मनोरंजन, मूवी देखना, कहीं घूमने फिरने चले जाना या घर की सजावट में पैसे ज़्यादा खर्च होते हैं। जो निम्न वर्ग के होते हैं उस पर पैसे बहुत ही कम खर्च करते हैं, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल में पाँच परसेंट निम्न वर्ग खर्च करता है तो धनी वर्ग पंद्रह परसेंट खर्च करता है।
फिर नेक्स्ट है, आय जितनी भी होगी मकान के किराए, धन तथा प्रकाश पर प्रतिशत व्यय समान रहता है। तो एंजल का कहना है जितनी भी आय होगी, ठीक है, तो ये मकान, किराया, ईंधन और प्रकाश पर सब पे समान होता है और वस्तुओं पर भी प्रतिशत व्यय आय के सभी स्तरों पर एक समान ही रहता है। इसमें सबका समान रहता है, जैसे पाँच परसेंट तो तीनों वर्गों में समान ही रहेगा। ठीक है, इतना समझ में आया। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एंजल के बजट में बचत के लिए कोई भी प्रावधान नहीं रखा गया, जबकि आज के युग में बचत के प्रत्येक परिवार के लिए अनिवार्य है, क्योंकि बजट हम बना रहे हैं, जब तक सेविंग्स नहीं करेंगे तो ये हमारे लिए अच्छा नहीं होगा। तो ये बजट हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसलिए बजट बनाते समय हमें बजट का ध्यान रखना चाहिए, ठीक है।